आप देख रहे हैं संविधान और कानून SK Live News.
खबर है उत्तर प्रदेश के सहारनपुर से मुन्नालाल डिग्री कॉलेज में सहारनपुर आब्स एवं गायनी एसोसिएशन द्वारा छात्राओं को गोष्ठी एवं रैली द्वारा जागरूक किया गया। मंगलवार को आब्स एवं गायनी की अध्यक्ष डॉक्टर नैना मिगलानी ने बताया कि समाज में जो महिलाओं पर शारीरिक, मानसिक एवं सामाजिक अत्याचार होते हैं, उनसे मुकाबला करने के लिए स्त्रियों को खुद जागरूक होना होगा। इक्कीसवीं सदी में भारत में प्रगति के साथ महिलाओं के विरुद्ध हिंसा भी होती है। यह अलग अलग तरह की होती है। महिलाएं इस हिंसा का शिकार किसी की जगह जैसे घर, सार्वजनिक स्थल या दफ्तर में हो सकती हैं। डॉक्टर नैना मिगलानी ने बताया कि समाज के पुरुष प्रधान होने की वजह से महिलाओं को बहुत अत्याचारों का सामना करना पड़ रहा है। आमतौर पर महिलाओं को जिन समस्याओं से लड़ना पड़ता है उनमें प्रमुख है दहेज हत्या, यौन उत्पीड़न, मारपीट, महिलाओं से लूटपाट, नाबालिग लड़कियों से छेड़छाड़ इत्यादि। शारीरिक क्षति के साथ साथ मानसिक परेशानी देना भी हिंसा का ही रूप है। लड़कियों से छेड़छाड़, पत्नी को भ्रूण हत्या के लिए मजबूर करना एवं सती प्रथा के लिए दबाव डालना भी सामाजिक हिंसा में आता है। सहारनपुर आब्स एवं गायनी के सामाजिक सचिव डॉक्टर ममता चावला ने बताया कि 15 साल के ऊपर लगभग हर तीसरी लड़की हिंसा का शिकार होती है। सहारनपुर आब्स एवं गायनी के सचिव डॉक्टर गुनीता मेहता ने बताया कि संपूर्ण विश्व में 30 प्रतिशत लड़कियां हिंसा के शिकार होती हैं, इसलिए महिलाओं की जरूरत है कि वे दूसरों पर निर्भर न रहकर अपनी जिम्मेदारी लें और अपने अधिकारों के प्रति जागरूक रहें। मुन्नालाल डिग्री कॉलेज की प्रिंसिपल श्रीमती पंकज छाबड़ा ने बताया कि शिक्षा का स्तर बढ़ने के बावजूद भारतीय समाज के लिए ये समस्या जटिल एवं गंभीर बढ़ गई है। महिलाओं के विरुद्ध होती हिंसा के पीछे मुख्य कारण है पुरुष प्रधान सोच, कमजोर कानून, राजनीतिक ढांचे में पुरुषों का हावी होना। मुन्नालाल डिग्री कॉलेज की अध्यापिकाएं Anupama Gupta, professor Anupam Bansal, professor Jaya, professor Seema आदि उपस्थित रहे। डॉक्टर गुंजन त्रिपाठी, डॉक्टर रीता बोहरा एवं डॉक्टर आराधना भी उपस्थित रहे। छात्राओं में सृष्टि, कामनी, अलीना, आशराना, चांदनी सैनी, शिवानी गर्ग, रिंकू, राखी, यास्मीन, अंजू सरिता आदि उपस्थित रहे। ब्यूरो रिपोर्ट, सहारनपुर।
आज किस चीज़ को लेकर रैली निकाली गई, क्या कहना चाहेंगे आप?
आज सहारनपुर ऑब्स एंड गायनी सोसाइटी की तरफ से मुन्नालाल डिग्री कॉलेज में वायलेंस अगेंस्ट विमेन के लिए हमने एक रैली निकाली और एक गोष्ठी भी करी, जिसमें हमने बच्चियों को बताया कि महिलाओं में जो मानसिक, शारीरिक, सेक्सुअल जो भी हैरेसमेंट होते हैं, अत्याचार होते हैं, उनको कैसे रोका जा सकता है और उनके खिलाफ कैसे आवाज़ उठाई जा सकती है। इसके लिए हमने बच्चों को एक गोष्ठी में उनके बारे में सब जानकारी दी है और एक हमने उसी कैंपस में आगे हमने रैली भी बच्चों के साथ निकाली है।
खबरों के लेटेस्ट अपडेट के लिए इसी तरह हमारे साथ जुड़े रहें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।